नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो Titan कंपनी लिमिटेड शेयर में हमें पाँच महीने हो गए हैं, फिर भी कोई धमाकेदार तेज़ी नहीं देखने को मिली है। ये शेयर पाँच महीने में एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो एक ही कंसोलिडेशन फेज में ट्रेड हो रहा है। जब भी इस शेयर में तेज़ी आती है तो ये शेयर इस वाले लेवल पर रेजिस्टेंस फेस करता है और उसके बाद गिरावट आ जाती है, फिर वापस सपोर्ट लेता है, फिर वापस तेज़ी आ जाती है। तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं Titan कंपनी लिमिटेड शेयर का technical analysis और देखेंगे कि क्या इस शेयर में यहाँ से एक अच्छी तेज़ी आएगी या फिर कोई बड़ी गिरावट आने वाली है। इस शेयर को अभी हमें बाय करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए और अंत में हम देखेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो कि इस शेयर में यहाँ पर आप देखो ये वाला जो लेवल है 1530 रुपीस का लेवल, ये लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि पहले इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया था और अभी कई दिनों से ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट ले रहा है। तो अगर कोई भी गिरावट आती है तो ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट लेगा। और दोस्तों, अगर बात आती है अगर इस शेयर में कोई बड़ी गिरावट आ जाती है तो जैसे कि हमेशा ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट लेता है तो वापस ये शेयर 1400 रुपीज़ के इधर सपोर्ट ले सकता है। पर ये जो लेवल है ये अभी बहुत दूर है, इसलिए जो अभी एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है वो है 1530 रुपीज़ का लेवल। अगर बात आती है शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो 1600 रुपीज़ का जो हम कह सकते हैं जोन है, ये पूरा जोन इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, क्योंकि जब भी इस शेयर का प्राइस इस जोन में आता है उसके बाद हमें इस शेयर में गिरावट देखने को मिलती है। और अभी आप देखो ये शेयर एकदम अपने रेजिस्टेंस के इधर आ गया है। आइए अब हम देख लेते हैं शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को लगा चुका हूँ। जो सबसे पहला इंडिकेटर है वो है MACD। तो अगर बात आती है MACD की, तो आप देखो MACD में लगातार पॉजिटिव हिस्टोग्राम जनरेट हो रहे हैं। और अगर बात आती है RSI की, तो RSI अभी 65 के इधर आ गया है। तो दोनों टेक्निकल इंडिकेटर यहाँ पर बुलिश दिखाई दे रहे हैं और साथ ही साथ हमें बाइंग का सिग्नल दे रहे हैं। आइए अब हम देख लेते हैं मैं इस शेयर में कब खरीदारी करूँगा और मेरे क्या टारगेट्स रहेंगे। तो दोस्तों, अगर बात आती है इस शेयर को खरीदने की, तो मैं इस शेयर में तभी एंट्री लूँगा जब ये शेयर अपना हंड्रेड का रेजिस्टेंस जोन ब्रेक करके एक अपसाइड मूवमेंट दिखाता है और ये शेयर इस जोन के ऊपर टिक जाता है, क्योंकि हमने पहले भी देखा है कि जैसे ही ये शेयर इधर आता है उसके बाद इस शेयर में बड़ी गिरावट आ जाती है। पर दोस्तों अगर ये शेयर इस जोन के ऊपर टिक जाता है तो उसके बाद इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी आने की संभावना रहेगी। तो जो मेरे टारगेट्स रहेंगे इस शेयर में वो रहेंगे 1750 से लेके 1900 रुपीज़ तक के। और दोस्तों अगर इस शेयर में गिरावट आती है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि ये शेयर वापस से इस जोन में सपोर्ट लेगा और वापस हमें तेज़ी दिखाएगा। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस चैनल में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।